बिहार में दिखा एक ऐसा अनोखा जानवर जिससे इत्र बनाए जाते हैं। इस जानवर की खूबी जान के आप भी दंग रह जाएंगे। और क्या बता रहे हैं वैज्ञानिक इनके बारे में सब कुछ आपको विस्तार पूर्वक बताऊंगा। किस तरीके से इस जानवर को देखने के बाद लोगों का हुजूम जो है वो इकट्ठा हो जाता है, इसको भी आपको समझाऊंगा। इस जानवर का नाम क्या है और इस जानवर की प्रवृत्ति कैसी है, ये सब कुछ आज आपको विस्तार पूर्वक बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम है रजत और आप Janta Junction देख रहे हैं। जी बिल्कुल, आप देख सकते हैं हमारे स्क्रीन पे एक ऐसा जानवर जिससे बनाया जाता है इत्र। और आपको बता दूं कि ये जानवर मिला है बिहार के मुजफ्फरपुर में, एक कुएं में गिरा मिला ये जानवर। जब लोगों को पता चला कि कुएं में ये जानवर है तो लोग तो पहले हैरान हो जाते हैं, आखिरकार ये कौन सा जानवर है। देख लीजिए ये कौन सा जानवर है, लोग सोचने पे मजबूर हो जाते हैं। देखने में बिल्ली की तरह लग रहा है, धारियां चीते की तरह है और जिस तरीके से ये इसका पूरा बनावट है शरीर का, उससे तो ये नेवला प्रतीत होता है। तो लोग इसके ऊपर कंफ्यूज हो जाते हैं और सोचते हैं कि भाई साहब ये कौन सा जानवर है जो कुएं में गिरा है। उसके बाद वन विभाग के टीम को फोन किया जाता है, रेस्क्यू टीम तुरंत वहां पे पहुंच जाती है और उसके बाद 20 फुट गहरे उस कुएं में जाके इस जानवर का रेस्क्यू करती है और उसके बाद जाके जंगलों में छोड़ देती है। उसके बाद जो जानकारी सामने आती है सभी लोग दंग रह जाते हैं। ये जानवर है ऊद बिलाव। जी बिल्कुल, इसको ऊद बिलाव कहते हैं, लेकिन इसकी एक खूबी है जिसकी वजह से इसे कस्तूरी udbilav कहा जाता है। ऊद बिलाव की कई प्रजातियां जो है वो भारत में पाई जाती है और इस प्रजाति का नाम है कस्तूरी udbilav, जिससे परफ्यूम बनाया जाता है, जिससे इत्र को और ज्यादा खुशबूदार बनाया जाता है और कस्तूरी में भी इसके इत्र का प्रयोग किया जाता है। जी बिल्कुल, आपने सुना होगा ना, कस्तूरी मृग से जो कस्तूरी निकाला जाता है उसमें कस्तूरी udbilav के भी इत्र का प्रयोग किया जाता है। बहुत ही महंगा इसका इत्र बिकता है और ये जानवर जो है वो बिहार में पाया गया है। इसके बारे में जानकारी जो है वो वैज्ञानिक बता रहे हैं, बता रही है वन विभाग की टीम जो है कि ये जानवर काफी शर्मीला होता है, निशाचर होता है। निशाचर मतलब जो रात को विचरण करता हो, रात को बाहर निकलता हो। आमतौर पे इसे दिन में देखना जो है वो थोड़ा मुश्किल माना जाता है और ये छत पे भी चढ़ सकता है। और आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत सा ये जानवर है, कितना क्यूट दिखाई दे रहा है ये जानवर, आप साफ तौर पे ये देख सकते हैं। और इस जानवर की खूबी ये है कि इससे परफ्यूम बनाया जाता है। अब आप इसको इतना भोला भाला भी मत समझ लीजिए, ये बड़े बड़े विषधर नागों को भी सफाया कर जाता है, मतलब उनको खा जाता है। और इस वजह से ये इसके क्यूट चेहरे पे मत जाइए, ये इतना ज्यादा खतरनाक होता है कि सबसे खतरनाक सांप भी इससे डर के भागने लगते हैं।
और इसको जो है अंग्रेजी में पाम सिविट कहा जाता है। तो पाम सिविट की ये प्रजाति जो है वो बिहार में देखने को मिली है। हालांकि रेस्क्यू टीम ने बताया कि ये पहली ऐसी कोई प्रजाति नहीं है जो बिहार में देखने को मिली है। इससे पहले भी हम लोग पाम सिविट का रेस्क्यू बिहार में कर चुके हैं। मतलब बिहार में परफ्यूम बनाने वाला ऊदबिलाव जो है वो पाया जाता है। अब इसको थोड़ा और अच्छे से समझ जाइए। इसका जो पूंछ होता है उसके निचले हिस्से में जो, जो एक ग्रंथि होती है उससे परफ्यूम बनाया जाता है और उससे परफ्यूम निकलता है। परफ्यूम के लिए इसकी भारी मात्रा में लोग शिकार भी करते हैं और ऑस्ट्रेलिया से लेके भारत में इसके शिकार के ऊपर प्रतिबंध भी है, इसका शिकार नहीं करना चाहिए। वन विभाग की टीम भी बताती है कि भाई ये आपके, आपके बहुत काम का चीज है, मतलब ये आपके बहुत काम आता है, आपको कई सारे चूहे और बाकी सारी चीजों से वो बचा के रखता है। मतलब आप देख लीजिए, इतना क्यूट दिखने वाला जानवर सांप का शिकार कर सकता है, चूहे को खदेड़ सकता है और साथ ही साथ इसके ग्रंथि से जो है, इसके पूंछ पे जो एक ग्रंथि लगी होती है उससे ये परफ्यूम बना सकता है। इतना ज्यादा इसके अंदर क्वालिटी होती है और ये जानवर बिहार में पहले से भी पाया जाता रहा है। बीच में इसके प्रजातियों के ऊपर ऐसा लगा था कि जैसे इसकी प्रजाति खतरे में आ गई है, यानी अब ये प्रजाति जो है वो धीरे-धीरे विलुप्त हो जाएगी। लेकिन अब मुजफ्फरपुर में एक प्रजाति दिखी गई, दिखी, जिसके बाद रेस्क्यू टीम ने उसे रेस्क्यू किया, पिंजरे में रखा और उसके बाद फिर उसे जंगल की तरफ छोड़ दिया। तो आप समझ सकते हैं कि ये खूबसूरत सी प्रजाति जो कि आप देख रहे हैं हमारे स्क्रीन पे, वो बिहार में मिलती है, जिससे परफ्यूम बनाया जाता है और इसका परफ्यूम बहुत महंगा बिकता है। को-, कस्तूरी में भी इसके परफ्यूम मिलाए जाते हैं क्योंकि इसका जो खुशबू होता है वो बहुत शानदार होता है, बहुत अच्छा महकता है, गमकता है। बाकी इस जानवर को लेके, इस अनोखे से जानवर को लेके आप क्या सोचते हैं, आपको क्या लगता है, आप इसके बारे में कितना जानते हैं, क्या इसके बारे में पहले जानते थे कि एक ऐसा ऊदबिलाव है जिससे परफ्यूम बनता है? तो आप कमेंट करके अपना विचार जो है हम तक पहुंचा सकते हैं। बाकी आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मेरा नाम रजत है।